नमस्कार, आप देख रहे हैं HapurHulchul और मैं हूं आपके साथ ललित। जनसंख्या असंतुलन के कारण संभावित गृह युद्ध को रोकने हेतु जनसंख्या नियंत्रण कानून बनवाने की मांग को लेकर उत्तर प्रदेश जनसंख्या अभियान पर निकली जनसंख्या समाधान फाउन्डेशन की रथ यात्रा हापुड़ पहुंची। अशिक्षा और देश के संसाधनों पर कब्जा करने की नीयत से अधिक बच्चे पैदा करने की प्रवृत्ति पर रोक लगाने की अविलंब आवश्यकता, अनिल चौधरी ने कहा। दरअसल जनसंख्या नियंत्रण कानून बनवाने के उद्देश्य से जनसंख्या समाधान फाउन्डेशन द्वारा उत्तर प्रदेश जनसंख्या अभियान के अंतर्गत प्रदेश के छियासठ जिलों में जारी जनसंख्या समाधान यात्रा चार दिसंबर को गाजियाबाद से चलकर सरधना पहुंची। राष्ट्रहित में जारी इस यात्रा का हापुड़ में पिलखुआ से लेकर बाबूगढ़ तक पच्चीस से तीस स्थानों पर संगठन के सैकड़ों कार्यकर्ताओं और आम लोगों ने स्वागत किया और आर्य समाज मंदिर हापुड़ में एक बड़ी सभा का आयोजन किया गया। सभा में उपस्थित लोगों को संबोधित करते हुए संगठन के राष्ट्रीय अध्यक्ष अनिल चौधरी ने कहा कि अशिक्षा और आठ आठ बच्चे पैदा करने की प्रवृत्ति के कारण देश में जनसंख्या का असंतुलित और अनियंत्रित विस्फोट हो रहा है, जिससे देश में बेरोजगारी, गरीबी, भुखमरी और कुपोषण बढ़ रहा है। श्री चौधरी ने आगे कहा कि भारत विश्व की लगभग अट्ठारह प्रतिशत जनसंख्या का भार वहन कर रहा है, जबकि आबादी के अनुपात में हमारा भूभाग बहुत कम यानी लगभग दो दशमलव चार फीसदी है और जल भी विश्व का मात्र चार फीसदी ही है। यही कारण है कि सरकार के तमाम उपायों के बावजूद भी देश में बेरोजगारी और गरीबी की समस्या बढ़ती जा रही है। उन्होंने आगे कहा कि जनसंख्या असंतुलन की इस समस्या के समाधान के लिए देश के सभी नागरिकों के लिए जाति, धर्म, क्षेत्र व भाषा से ऊपर उठकर समान रूप से एक कठोर जनसंख्या नियंत्रण कानून लागू होना अति आवश्यक है। वहीं संगठन के जिलाध्यक्ष हापुड़ राजेंद्र गुर्जर ने बताया कि जनसंख्या समाधान फाउन्डेशन अपने उत्तर प्रदेश जनसंख्या अभियान के अंतर्गत प्रदेश के छियासठ जिलों में रथ यात्रा निकालकर जिले जिले में सभा करके लोगों को एकजुट कर रही है। अट्ठाईस दिसंबर को अयोध्या में प्रस्तावित समापन सभा सहित प्रदेश की बड़ी सभाओं में संगठन के मुख्य संरक्षक इंद्रेश कुमार जी सहित देश व प्रदेश के अनेक महत्वपूर्ण लोग भी भाग लेंगे। सभा को संगठन के महासचिव सुंदर कुमार आर्य, महिला मोर्चा की जिलाध्यक्ष श्रीमती ईश्वर कुमारी सिसोदिया, भारतीय किसान यूनियन भानु के जिलाध्यक्ष पवन हूण, संगठन की राष्ट्रीय संयोजक ममता सहगल, राष्ट्रीय महासचिव धर्मेंद्र धामा, सुनील शर्मा, सुधीर शर्मा, योगेश सिंह अरोड़ा, राष्ट्रीय उपाध्यक्ष शैलेंद्र तोमर, रविंद्र गुर्जर, मनुपाल बंसल, विनोद भाटी, रामबाबू धामा, दिनेश चौहान, दिल्ली प्रदेश अध्यक्ष गब्बर चौहान और उत्तर प्रदेश अध्यक्ष गजेंद्र सिंह नीलकंठ आदि वक्ताओं ने संबोधित किया। रथ यात्रा का हापुड़ की टीम द्वारा छिजारसी टोल प्लाजा पर सैकड़ों गाड़ियों की संख्या में पहुंचकर स्वागत किया गया और फिर एक काफिले के रूप में वहां से हापुड़ की तरफ रवाना हुए, जिसमें लगभग आठ जगह पिलखुआ में, निजामपुर में, अछेजा, सबली गेट, अर्जुन नगर के बाहर और भैरव मंदिर पर लोगों ने स्वागत किया और जनसंख्या नियंत्रण कानून बनवाने के लिए इस आंदोलन में साथ देने का वायदा किया। इसके बाद आर्य समाज मंदिर में एक सभा का आयोजन किया गया।
वक्ताओं ने कहा कि जातिवाद की गहराती जड़ें देश के लिए खतरनाक हैं। भारत को अखंड भारत बनाकर भारतीय संस्कृति को विश्व का मार्गदर्शक बनाना है तो जातिवाद से ऊपर उठकर कण कण में श्री राम को खोजने और मानने वाली संस्कृति को आपस में वैमनस्य समाप्त करके एकजुट होना ही होगा। आपको बता दें कि जनसंख्या समाधान फाउन्डेशन पिछले आठ वर्षों से जनसंख्या नियंत्रण कानून की मांग को लेकर देश भर में शांतिपूर्ण अभियान चला रहा है और इस अभियान को केंद्रीय मंत्री गिरिराज सिंह सहित एक सौ पच्चीस सांसदों का समर्थन भी प्राप्त है और देश के तेईस राज्यों के लगभग तीन सौ जिलों में संगठन द्वारा यह अभियान चलाया जा रहा है। इसी के साथ संगठन के कार्यकर्ता यह अपेक्षा भी करते हैं कि सरकार समय रहते यह कानून बनाए और अगर अभी ऐसा करने में कोई तकनीकी व्यवधान हो तो इस विषय को अपने घोषणा पत्र में शामिल करके नई सरकार का गठन होने पर सर्वप्रथम राष्ट्रहित का सर्वाधिक महत्वपूर्ण और अति आवश्यक जनसंख्या विषयक कानून बनाकर उसे लागू करें। इस खबर में फिलहाल इतना ही। हापुड़ और आसपास की तमाम अहम खबरों के लिए आप जुड़े रहिए हमारे साथ। हम हैं हापुड़ शहर का number one news channel Hapur Hulchul. नमस्कार।
हर छोटे बड़े अपडेट के लिए सब्सक्राइब करें HapurHulchul को और बेल आइकन दबाना ना भूलें।